बाबा देवरहवा मंदिर उमरिया के पीठाधीश्वर मथुरा दुबे का लखनऊ मेडिकल कॉलेज में हुआ निधन। उमरिया में 2002 में डकैती के दौरान लगी थी मथुरा दुबे को गोली। आपको बता दें कि तिहत्तर वर्ष की उम्र में लखनऊ मेडिकल कॉलेज में मथुरा दुबे ने सुबह साढ़े पाँच बजे ली अंतिम सांस। नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक पेज एवं यूट्यूब चैनल। मैं हूं शिव कुमार चौधरी। बस्ती जिले के दुबौलिया थाना क्षेत्र के अंतर्गत सिद्धपीठ बाबा देवरहवा मंदिर उमरिया के पीठाधीश्वर मथुरा दुबे तिहत्तर वर्ष की उम्र में लखनऊ मेडिकल कॉलेज में इलाज के दौरान भोर में साढ़े पाँच बजे उनका निधन हो गया। निधन होने की सूचना मिलते ही क्षेत्र में शोक की लहर दौड़ गई। उनका शव घर पहुंचते ही बड़ी संख्या में लोगों ने पहुंच करके अंतिम दर्शन किए हैं। इसके बाद अंतिम संस्कार के लिए अयोध्या के लिए शव यात्रा रवाना हो गई है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। सिद्धपीठ देवरहवा मंदिर उमरिया के पीठाधीश्वर रहे मथुरा दुबे के घर पर चढ़ के बदमाशों ने 2002 में लूटपाट एवं फायरिंग किया था, जिसमें मथुरा दुबे घायल हो गए थे। 31 अगस्त को मथुरा दुबे का तबीयत खराब हुआ और लखनऊ मेडिकल कॉलेज के लिए डॉक्टरों ने रेफर कर दिया, जहां पर इलाज के दौरान उनका भोर में आज निधन हो गया है। मथुरा दुबे की मांग पे पुलिस चौकी उमरिया का निर्माण कराया गया था। आज दोपहर 12 बजे लखनऊ मेडिकल कॉलेज से उनका शव घर पहुंचते ही कोहराम मच गया। वहीं बड़ी संख्या में क्षेत्र के लोगों ने पहुंचकर अंतिम दर्शन किए। परिजनों ने बताया कि उनके पेट में जहां गोली लगी थी वहीं पर इन्फेक्शन होने के चलते उनका निधन हो गया है। मथुरा दुबे के दो बेटे एवं सात बेटियां हैं, जिसमें एक बेटे व एक बेटिया की शादी भी नहीं हो पाई है। बाबा देवरहवा मंदिर के पीठाधीश्वर के निधन पर आज्ञाराम चौधरी, समाजसेवी doctor Ajay Yadav, Sudha founder Rajesh Yadav advocate प्रधान सर्वदेव यादव, ग्राम प्रधान राम श्रीमर चौधरी, प्रबंधक रामदास उदय प्रताप, औद्योगिक इंटर कॉलेज भटपुरवा चिलमा बाजार, मुकेश सिंह, चंदेश तिवारी, राजेश यादव, ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि दुबौलिया, जगनारायण मौर्य सहित लोगों ने शोक संवेदनाएं व्यक्त किए हैं। तो तस्वीरों के माध्यम से आप देख पा रहे हैं, ये मथुरा दुबे का जो शव है यह घर से निकल रहा है और बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। आपको मंदिर भी हम दिखाए कि यहाँ पर यह मंदिर है और इसी मंदिर के पीठाधीश्वर मथुरा दुबे जी रहे हैं और यह क्षेत्र का ऐतिहासिक मंदिर है और इस मंदिर पर मंगलवार को लोग दर्शन करने भी आते हैं। तो ये तस्वीरें थी आपके बीच की थी, इस इलाके की थी और इलाके में इसको लेकर के शोक की लहर दौड़ गई है। मथुरा दुबे के निधन की सूचना मिलते ही क्षेत्र के बड़ी संख्या में लोगों ने पहुंचकर उन, उनका अंतिम दर्शन किए हैं। तो नमस्कार, धन्यवाद। ऐसी खबरों को पाने के लिए हमारे फेसबुक पेज पे बने रहें। निश्चित तौर पर हम आपके बीच में आपसे जुड़ी हुई हर छोटी बड़ी खबर को लेकर हाजिर होते रहेंगे। आज हम क्षेत्र के पीठाधीश्वर के निधन की खबर को लेकर आपके बीच में हाजिर थे। तो नमस्कार, धन्यवाद। जिन लोगों ने फेसबुक पेज को हमारे फॉलो नहीं किया है वो लोग फॉलो कर लें। निश्चित तौर पर हम आपके बीच में आपसे जुड़ी हुई हर छोटी बड़ी खबर को लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।